देखो अब ध्यान से देखो, अपन पहला चैप्टर स्टार्ट किया था अपन ने, दो क्लास हो चुकी है अपनी रचना शारीर एनाटॉमी की। सबसे इंपॉर्टेंट बात अपन ने देखो शरीर एंड शारीर की व्याख्या कर ली, डिटेल में बात की है, मतलब उत्पत्ति के अनुसार, पर्यायवाची शब्द के अनुसार, अलग अलग आचार्यों के अनुसार। फिर है six region of the body, ये अपन ने कर लिया आचार्य चरक के अनुसार, आचार्य सुश्रुत के अनुसार। और ये मैंने बताया था कि सब डिवीजन भी वही है, छह भागों में बांटा है बॉडी को, किस किस कौन से आचार्य ने कितने भागा, तो मतलब तीन पॉइंट अपने सिलेबस के हो गए थे। आज करेंगे अपन मृत शरीर संशोधन, जो अपन करते हैं ना डिसेक्शन करने से पहले जो संरक्षण करते हैं कि बॉडी में से स्मेल ना आए, बदबू ना आए, तो ये बड़ा क्वेश्चन आता है इसका, हमेशा हर एग्जाम में आएगा। आप चाहे राजस्थान से हो, चाहे यूपी से हो, चाहे मतलब पूरी इंडिया में किसी भी राज्य से हो, किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है कि मृत शरीर संशोधन। बहुत से आचार्य क्या करते हैं, बहुत से टीचर इसको मॉडर्न के साथ पढ़ाते हैं, बहुत से आयुर्वेद के साथ। तो मेरा क्या है कि फंडामेंटल मैं सिलेबस के अनुसार चलता हूँ, तो सिलेबस में अपना पॉइंट है मृत शरीर संशोधन। तो आज अपन ये डिटेल में स्टडी करेंगे क्योंकि ये बड़ा क्वेश्चन आता है, मिनिमम दस नंबर से तो आता ही है, और बहुत सी यूनिवर्सिटी में तो ये बीस बीस नंबर का भी आता है। इससे क्या छोटे छोटे क्वेश्चन भी बन जाते हैं कभी कभी, जैसे छोटा क्वेश्चन पूछ लिया कि संरक्षक द्रव लिखिए, आचार्य चरक के अनुसार क्या क्या सावधानी रखनी चाहिए, ये सारी चीज़ें छोटे छोटे क्वेश्चन में पूछ ली जाती है, तो इंपॉर्टेंट है ये। तो स्टार्ट करते हैं। अब देखो अपन ने ये सब कर लिए थे, यहाँ पे मैंने बताया था कि जो क्रिया शारीर को मैंने श्लोक नहीं लिखा था, मैंने पे ऐड कर दिया क्रिया क्रिया प्रतिपादकम शारीरम क्रिया शारीरम, जो मैंने पहले पिछली क्लास ली थी ना उसमें बताया था, मैंने ऐड नहीं किया क्योंकि ये फिजियोलॉजी से संबंधित है, लेकिन फिर मैंने ऐड कर दिया, तो मैंने इसको मैंने बता दिया। ठीक है, अब करेंगे अपन मृत शरीर संशोधन, तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं मृत शरीर संशोधन। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो ये क्वेश्चन आता है ना, इसमें से अगर बड़ा क्वेश्चन नहीं आएगा तो छोटा क्वेश्चन आ जाएगा। कभी कभी क्या आता है ना कि बड़े बड़े जो बड़ा क्वेश्चन होता है, लॉन्ग क्वेश्चन होता है, उसमें से एक छोटा दो नंबर का क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, क्योंकि कभी कभी अदर क्वेश्चनों को मौका दे दिया जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है मृत शरीर संशोधन। तो इस पद्धति के अंतर्गत शव संरक्षण एवं शव छेदन दोनों का ही वर्णन आता है। देखो मृत शरीर संशोधन का मीनिंग क्या है कि इसमें दोनों ही आ गए, उसका संरक्षण भी करो और उसका डिसेक्शन भी करो। शव छेदन मतलब डिसेक्शन करना। तो इस पद्धति के अंतर्गत शव संरक्षण मतलब उसका जो करते हैं ना प्रिजर्वेशन, एकदम संरक्षित करते हैं, वो दोनों ही आगे। जिस शव का संच्छेदन किया जा रहा है उसको पहले सुरक्षित करना आवश्यक है, क्योंकि बिना सुरक्षित किए दुर्गंध व विकृति के कारण उसका शवछेदन करना कठिन होगा। अब यहाँ पे आप ना शवछेदन बोलना नहीं आ रहा आपको, तो डिसेक्शन बोल सकते हो, तो उसका डिसेक्शन करना कठिन होता है। जैसे कि आप उसका संरक्षण नहीं किया, आप डायरेक्ट उसको ऐसे करने लग गए। अब डिसेक्शन एक दिन में पूरा तो होता नहीं है। जैसे आप एनाटॉमी के स्टूडेंट हो, BAMS 1st Year student हो, तो आप एनाटॉमी में कर रहे होंगे लैब में जाके, तो अगर एक दिन में थोड़ी होता है, तो आप daily upper limb, lower limb, abdomen, ठीक है, धीरे धीरे आपको टाइम लगता है।
वो बदबू आने लग जाएगी, स्मेल आने लग जाएगी, उसमें सड़ जाएगा, गल जाएगा, तो आप उसमें रुक ही नहीं पाओ, रुक ही नहीं पाओगे उस रूम में। तो उसका संरक्षण करना जरूरी है उसका कि वो सड़े नहीं और गले नहीं। तो ये बोलता है कि जिस शव का शवच्छेदन किया जाता है, मतलब डिसेक्शन किया जाता है, उसको पहले सुरक्षित करना, मतलब एक तरीके से संरक्षित करना, प्रिजर्वेशन करना जरूरी है, क्योंकि बिना सुरक्षित किए दुर्गंध विकृति का उसका शवच्छेदन करना कठिन होता है। तो क्यों आवश्यक है? ताकि दुर्गंध और सड़ने और गलने से बचाया जा सके। ये एक क्वेश्चन हो गया कि भाई मृत शरीर का संशोधन क्यों आवश्यक है, दो नंबर में आ गया। तो आपको ये लिखना है कि जिस शव का संच्छेदन किया जाता है उसको पहले सुरक्षित करना आवश्यक है, क्योंकि बिना सुरक्षित किए दुर्गंध विकृति के कारण उसका शवच्छेदन करना कठिन होता है। अब देखो प्राचीन काल के अनुसार, अब ये लिखना तो नहीं चाहिए था लेकिन मैंने थोड़ा एक लाइन डाल देता हूँ क्योंकि बड़ा क्वेश्चन है, लेंथी क्वेश्चन है, आपको लिखने का मैटर भी चाहिए होता है कि महाराजा दशरथ के मृत शरीर को भारत के भरत के आने तक महर्षि वशिष्ठ ने तेल द्रोणी में सुरक्षित करने का आदेश दिया। कि प्राचीन काल, मतलब प्राचीन काल में तो बहुत पुराने काल, रामायण के काल की बात कर रहे हैं, तो भगवान राम की बात थी उस समय की, कि महाराजा दशरथ जो भगवान राम के पिताजी थे, जो व्यक्ति मतलब जो राजा थे महाराजा दशरथ, वो एक्सपायर हो गए थे। तो उनके भरत के आने, जो उनका बेटा है ना भरत, ठीक है, उनके आने तक महर्षि वशिष्ठ उस समय के बड़े चिकित्सक थे, उन्होंने तेल द्रोणी में, मतलब तेल की जो बड़ी, जो तेल एक द्रोणी मतलब एक तो बहुत बड़ा पात्र तेल का, उसमें उसको रखने को दिया था कि शरीर सड़े नहीं गले नहीं। मिस्र में भी अनेक राजाओं में उच्च अधिकारियों को सब सुरक्षित रखने के लिए औषधियों के लेप में संरक्षित किया जाता है। तो मतलब पूरी बॉडी के चारों तरफ औषधियों के लेप, विभिन्न विभिन्न प्रकार की औषधियों के लेप लगाए जाते थे ताकि स्किन गले नहीं, उसमें से स्मेल ना आए और लंबे टाइम तक वो संरक्षित रहें। ये प्राचीन काल की बात हो गई, इतना लिखने की भी जरूरत नहीं है, इंपॉर्टेंट भी नहीं है, कोई टेंशन नहीं है। अब आता है यहाँ से अपना पढ़ने वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जहाँ से क्वेश्चन पुटअप होते हैं वो सारी चीज़ें यहाँ से आती हैं। आचार्य सुश्रुत के समय में संरक्षण व मृत संशोधन पद्धति क्या थी? अब आचार्य सुश्रुत की बात क्यों आती है? क्योंकि देखो जब आचार्य चरक की बात आती है तो मतलब काय चिकित्सा मतलब मेडिसिन, और जब मतलब डिसेक्शन या फिर मतलब सर्जरी भी बात आती है तो आचार्य सुश्रुत, क्योंकि सर्जरी के जनक कौन है? आचार्य सुश्रुत। तो इंपॉर्टेंस दी जाती है आचार्य सुश्रुत को कि आचार्य सुश्रुत के समय कैसे संरक्षण करते थे, कैसे उसका शोधन करते थे, मतलब डिसेक्शन करते थे, वो सारी चीज़ें यहाँ पे इंपॉर्टेंट आती है। तो क्वेश्चन आएगा आयुर्वेद के अनुसार मृत शरीर का संशोधन विस्तार से बताइए। आयुर्वेद के अनुसार तो किसका लिखना है आपको? सुश्रुत का लिखना है। आप ये लाइन लिखना चाहो तो लिख देना प्राचीन काल के अनुसार, कोई नहीं भी लिखो तो कोई इंपॉर्टेंट भी नहीं है, लेकिन ये जरूर लिखना कि आचार्य सुश्रुत के अनुसार कैसे संरक्षण करते हैं और मृत संशोधन पद्धति, preservation of dead body and dissection किसके अनुसार? अकॉर्डिंग टू आचार्य सुश्रुत। तो आप इसमें ऐड कर सकते हो अकॉर्डिंग टू आचार्य सुश्रुत। तो सुश्रुत संहिता के शारीरिक स्थान के पांचवें चैप्टर में इकसठवां मतलब सिक्सटी वन श्लोक में शरीर के अंग प्रत्यंगों का प्रत्यक्ष ज्ञान प्राप्त करने हेतु भाव को संरक्षित करना मतलब शव नहीं, शव को संरक्षित करना तब बाद में शवच्छेदन का विधान बताया। तो देखो आचार्य सुश्रुत ने क्या बोली, कहाँ पे बोला, शारीरिक स्थान, सुश्रुत संहिता के शारीरिक स्थान में। देखो पहला चैप्टर अपन सभी पढ़ते हैं, जैसे अष्टांग में आप सूत्र स्थान पढ़ते हो ना तीस चैप्टर, उसी तरीके से सुश्रुत संहिता को भी अलग अलग विभागों में बांटा है। सूत्र स्थान है, उसके बाद में निदान स्थान है, फिर शारीरिक स्थान है, फिर चिकित्सा स्थान है, फिर उत्तर तंत्र स्थान है, इस तरीके से। तो सुश्रुत संहिता के शारीरिक स्थान के शरीर में अंग प्रत्यंगों का प्रत्यक्ष ज्ञान, अंग प्रत्यंग मतलब आपके शरीर का अच्छी तरीके से भली भांति अध्ययन करने के लिए प्रत्यक्ष ज्ञान, प्रत्यक्ष यानी जैसे कि आप अंदर से बॉडी के जैसे लंग्स को देखना है, स्टोमक को देखना है, स्प्लीन को देखना है, तो आपको उसका सब मतलब उसको चीर फाड़ करनी पड़ेगी, पोस्टमार्टम करना पड़ेगा, डिसेक्शन करना पड़ेगा। तो ये बोल रहे हैं आचार्य सुश्रुत कि अंग प्रत्यंगों का प्रत्यक्ष ज्ञान प्राप्त करने हेतु सबको संरक्षित संरक्षित करना मतलब उसको प्रिजर्वेशन करना जरूरी है, तब बाद में शवच्छेदन का विधान बताया। तो ये श्लोक आता है तस्मात् समस्त गात्रम, ये बहुत लेंदी श्लोक है, कम से कम पाँच से छः लाइनों का श्लोक है, तो जिसको याद हो जाए वो कर लेना। वो श्लोक है सुश्रुत सारे का पाँचवें का इकसठवां श्लोक। वैसे BAMS 1st Year में किसी को भी याद नहीं होता, अगर किसी को याद हो जाए तो कर लेना, मैं उसको ग्रुप में भेज दूंगा उसकी पिक लेके, वो आप लिख सकते हो। मेरी नज़र में वो श्लोक याद करना इतना इंपॉर्टेंस नहीं है, इसलिए मैंने इसको मेंशन नहीं किया। मैं कॉपी में मेंशन उसी को करता हूँ जिसको आपको याद करना है, ठीक है। तो ये श्लोक है। अभी इस श्लोक में जो भी बताया था ना, अपन सिस्टमेटिक तरीके से स्टडी करेंगे, जैसे आपको एग्जाम में लिखना है। जो भी अब अब जितना भी आयुर्वेद के अनुसार अपन पढ़ेंगे अकॉर्डिंग टू आयुर्वेदा, वो सब श्लोक का पढ़ेंगे। तो क्या क्या है, तो संरक्षण से पूर्व मृत शरीर की परीक्षा व सावधानी या पूर्व क्रम, कि आप किसी किस सर, किस शरीर को संरक्षण कर सकते हो, किस शरीर को प्रिजर्वेशन कर सकते हो, क्या सावधानियां रखनी है, वो सारी चीज़ें अपन पढ़ते हैं कि जिस समय पूर्ण अंग प्रत्यंग हो। तो आचार्य सुश्रुत ने बताया था कि आप उसी शव का संरक्षण कर सकते हो जिसके अंग प्रत्यंग पूर्ण हो। जैसे किसी का हाथ कटा हुआ है, किसी के पैर कटे हुए हैं, किसी के मतलब कुछ कान कटे हुए हैं, मतलब कुछ ना कुछ विकृति है उसके शरीर में, टूटा फूटा है, तो उसका आप संरक्षण नहीं करना, क्योंकि वो गलत नॉलेज देगा, क्योंकि उसका पहले से अंग भंग है। तो आचार्य सुश्रुत ने बोला कि जिस शव में पूर्ण अंग प्रत्यंग हो उसी का आपको संरक्षण करना है। तो पहले शव की जांच कर लेना, इसके हाथ पैर पूरे हैं, सब कुछ ठीक ठाक है, आपको उसी का आपका संरक्षण करना है। अगर ऐसा नहीं है तो आपको उसकी क्रियाविधि के अनुसार उसका अंतिम संस्कार कर देना है। जिसकी मृत्यु दीर्घकालीन व्याधियों से नहीं हो, जैसे कि बहुत से व्यक्ति होते हैं ना कि लगातार दस साल तक खाट पे ही पड़े रहते हैं और मतलब बीमार चलते रहते हैं लॉन्ग टर्म में, ठीक है, दस दस साल तक, पंद्रह पंद्रह साल तक बीमार हैं, कैंसर हो गया किसी को, मतलब पाँच साल से परेशान था, दस साल से परेशान था, ऐसे व्यक्तियों का भी आपको संरक्षण नहीं करना। तो जिसकी मृत्यु दीर्घकालीन व्याधियों से नहीं हुई हो उसी व्यक्ति का आपको करना है, मतलब क्या करना है, संरक्षण करना है। जिसकी मृत्यु विष प्रयोग से नहीं हो, जैसे पहले राजा के टाइम पे, मतलब पहला राजाओं का टाइम था ना, तो बहुत से व्यक्ति क्या करते थे, कि राजा को जहर दे देते थे या किसी व्यक्ति को मान लो सर्प ने डस लिया, बिच्छू ने डस लिया, वो व्यक्ति मर गया, तो उस व्यक्ति का भी आपको संरक्षण नहीं करना है, क्योंकि उसके पूरे शरीर में विष का फैला हुआ होता है, उसी तो उसकी जहर की वजह से तो व्यक्ति की मृत्यु हुई है। तो अगर डिसेक्शन करोगे तो जहर उसके व्यक्ति के हाथों में भी आ सकता है, इसलिए उसका भी आपको नहीं करना है। तो जिसकी मृत्यु विष प्रयोग से न हुई हो, तो ध्यान रखना कि पहले पूछ लें, कोई व्यक्ति आपको डेड बॉडी आपको गिफ्ट में देना चाहता है मेडिकल कॉलेज में, आप मेडिकल डॉक्टर हो मेडिकल कॉलेज में, और आप उसको पूछ लेना चाहिए इस व्यक्ति की मृत्यु कैसे हुई, इसको कोई बीमारी तो नहीं थी। आपको उस व्यक्ति की हिस्ट्री लेनी है पहले, उसका संरक्षण करने से पहले उसके परिजनों से, उन सबसे, जिसकी आयु सौ वर्ष से कम हो। कहने का मतलब है कि जिसकी आयु सौ वर्ष से कम हो, ये यहाँ पे यहाँ पे लिख दिया कि जिसकी आयु सौ वर्ष से अधिक हो, ऐसा होना चाहिए था। ये थोड़ा गलत सही कर सही कर दूंगा मैं अगली क्लास में कि भाई जो व्यक्ति सौ वर्ष से भी अधिक था ना, उसका भी आपको संरक्षण नहीं करना है। जैसे साठ साल का हो गया, पचास साल का हो गया, उस व्यक्ति का आपको आराम से संरक्षण कर लेना है। यहाँ पे थोड़ा गलत लिख दिया, जिसकी आयु सौ वर्ष से अधिक हो उसका भी आपको संरक्षण नहीं करना है। तो जिसकी आयु सौ वर्ष से कम हो, ये भी सही है कि जिसकी आयु सौ वर्ष से कम हो उसी का संरक्षण करना है आपको, ये बात भी सही है। कैसे भी लिख दो, बात एक ही है कि जिसकी आयु सौ वर्ष से अधिक हो उसका संरक्षण नहीं करना है, और जिसकी आयु सौ वर्ष से कम है और व्यक्ति वो मर गया उसका आपको संरक्षण करना है। तो क्लियर हुई पॉइंट। तो भाई क्या क्या सावधानी रखनी है, तो ध्यान रखना कि पूर्ण अंग प्रत्यंग हो, जिससे उसकी मृत्यु नहीं हुई हो, ठीक है, उसकी दीर्घकालिक व्याधि मतलब दो से पाँच साल दस साल तक कोई व्याधि नहीं हो। ऐसे नहीं कि भाई दस साल तक वो लेटा ही लेटा था, अचानक से कोमा में था दस साल से, अचानक से मर गया, तो ऐसे व्यक्ति की भी आपको संरक्षण नहीं करना। तो ये चार पॉइंट है, इंपॉर्टेंट है। किसने बताए थे? आचार्य सुश्रुत ने। तो आप इसको ऐसे ही लिखना है एग्जाम में कि संरक्षित से पूर्व मृत शरीर की परीक्षा क्या क्या करनी है, क्या क्या देखना है, भाई क्या क्या सावधान रखनी है, इसको पूर्व क्रम बोल सकते हैं। तो किसी भी नाम से क्वेश्चन आ सकता है। अब देखो संरक्षण विधि, प्रिजर्वेशन ऑफ डेड बॉडी, भाई किस तरीके से करोगे। ऐसे मृत शरीर को, मान लो कि ये सारी क्वालिटी देख लिया आपने, सब कुछ ठीक है, तो ऐसे मृत शरीर को मूंज, अब मूंज क्या होता है, ए, मतलब एक तरीके से अपन जो छप्पर बनते हैं ना, जो झोपड़ी होती है, झोपड़ी देखी होगी ना अपन टीवीओ में, जैसे गांव में जिसमें कोई जो व्यक्ति गांव में नहीं है उसने टीवीओ में देखी होगी, जो झोपड़ी बनती है ना, तो जिससे झोपड़ी बनती है ना उसको कूट कूट के और थोड़ा मार मार के एक पतली सी रस्सी बनाई जाती है, उसको बोलते हैं मूंज। छाल, कूस, कूस यानी घास फूस, अथवा सण, सण भी एक तरीके से रेसे होते हैं, एक प्लांट होता है उसके रेसे निकाले जाते हैं। तो ऐसे मृत शरीर को मूंज, छाल, कूस अथवा सण, ये सब गांव में यूज होते हैं ये वर्ड। मतलब शाब्दिक अर्थों में जितने आप जैसे चारपाई बनती है ना, अलग अलग तरह की चारपाई बनती है, तो वो सब है कि मूंज, छाल, कुश अथवा सण, इन चारों की चारपाई मेरे घर पे है। मतलब मुझे अच्छी तरीके से पता है कि मूंज किसको कहते हैं, छाल किसको कहते हैं, कुश किसको कहते हैं अथवा सण किसको कहते हैं। तो एक तरीके से ये रस्सी रेसे हैं एक तरीके से, तो आदि के द्वारा भली भांति लपेट कर इनको क्या करना है, ये रेशों को शरीर के जो मरा हुआ शरीर है जिसका आपको संरक्षण करना, उसको चारों तरफ लपेट दो, लपेट दो, मतलब पूरे बॉडी को उसको ढक दो। आपने मम्मी मूवी देखी होगी ना, जैसे वो पट्टी सी लपेटते हैं उस मृत व्यक्ति के, इसी तरीके से इन चारों को, मूंज को, छाल को, कुश को अथवा को, सण को लपेट दो। जैसे मम्मी मूवी में जैसे पट्टी सी लपेटे रहते थे ना, वो भूत सा रहता था, वैसे ही इनको लपेटना है। भली भांति लपेट कर पिंजरे में रखकर, ऐसा पिंजरा जाली युक्त मजबूत पिंजरा हो जिससे वो शव का वजन सह सके, पिंजरे में रखकर तेज न बहने वाली नदी में के जल में डुबोकर बांध देना चाहिए। तो ऐसी नदी देखो जो तेज ना बहे, मध्यम मध्यम बहती रहे, ठीक है, उसमें उसको पिंजरे में रख दिया उस सबको। पहले क्या शव था, उस पर लपेटा चारों तरफ, उसको लपेट कर अच्छी तरीके से एक लेयर, दो लेयर, तीन लेयर, मतलब अच्छी तरीके से लपेट दिया। फिर उसको एक पिंजरे में रख दिया, बड़ा सा पिंजरा था, उस पिंजरे को बांध दिया रस्सी से और नदी में लटका दिया। तो इस तरीके से उसका संरक्षण करना है, प्रिजर्वेशन ऑफ डेड बॉडी। किसने, किसके अनुसार है ये? आचार्य सुश्रुत के अनुसार। अब देखो शवच्छेदन मतलब डिसेक्शन कैसे करना है आचार्य सुश्रुत के अनुसार, कि सात दिन बाद भली भांति फूले हुए सबको नदी से बाहर निकालकर और पिंजरे तथा मूंज आदि के आवरण को हटाकर खस, बांस, छाल अथवा बालों द्वारा निर्मित कूंची से धीरे धीरे घर्षण कर त्वचा आदि बाह्य और आभ्यंतर अंग प्रत्यंगों का प्रत्यक्ष करना चाहिए। इंपॉर्टेंट लाइन है, ये सब श्लोक में था, जो इतना तभी बोला बहुत बड़ा श्लोक है, आपको याद नहीं होगा इसलिए मैंने नहीं लिखा, और वो याद करना जरूरी भी नहीं है, जिसको याद करना वो कर सकता है, क्योंकि जब डिसेक्शन में जाते हैं ना तो आचार्य जो हमारे टीचर हैं वो याद करवाते हैं, एक बार उसका उच्चारण करवाते हैं। जब फर्स्ट बार डिसेक्शन हॉल में जाओगे ना आप, तो टीचर एक बार तो उसको याद करवाएगा, बुलवाएगा, प्रार्थना करवाएगा, तो जिसको इच्छा है याद करने की वो कर लेना, मैं ग्रुप में उसकी फोटो भेज दूंगा। तो ये बोल रहा है कि सात दिन बाद भली भांति फूले हुए, अब कोई मतलब कोई डेड बॉडी है वो नदी में रहेगी सात दिन पानी के भीतर तो फूल जाएगी, तो फूले हुए सबको नदी से बाहर निकालकर पिंजरे अथवा मूंज आदि के आवरण को हटाकर, जो अपन ने पिंजरा लगाया था ना उसको हटा दो, और जो अपन ने लपेटा था उसको हटा दो, ठीक है, हटाकर खस, बांस, छाल अथवा बाल, मतलब एक आप बोलते हैं ना ब्रुश टाइप की, तो हटाकर खस, बांस, छाल, किसी की बालों की ले लो, छाल की ले लो, मतलब एक तरीके से छाल किसको बोलते हैं, बांस की छाल है, किसी भी प्लांट की छाल जो ब्रुश की तरह बन सकते हैं, अथवा द्वारा निर्मित कूची से, मतलब ब्रुश, कूची यानी ब्रुश के धीरे धीरे घर्षण कर, मतलब धीरे धीरे उस शव पे चलाओ अब, तो त्वचा आदि बाह्य और आभ्यंतर, आप धीरे धीरे उस पर चलाओगे तो त्वचा क्योंकि फूली हुई है पानी से पहले से वो है, तो त्वचा हटने लगेगी। तो आपको पता है आचार्य सुश्रुत ने अपनी स्किन है ना, उस स्किन की सात लेयरों का वर्णन किया है। आज भी मॉडर्न सात स्किन की लेयर मानता है। तो देखो आज से पाँच हज़ार साल पहले जब आयुर्वेद की लिखा गया था तब आचार्य सुश्रुत ने बता दिया था कि सात लेयर हैं, वो भी आंखों से देखकर डिसेक्शन करके। और आज मॉडर्न में इतनी सूक्ष्मदर्शी, इतने यंत्र आ गए, तब भी वही बताएं कि सात ही लेयर हैं, और आचार्य सुश्रुत के अनुसार समानता रखते हैं। तो देख लो कितना एडवांस है आयुर्वेदा।
तो आदि बाह्य और आभ्यंतर अंग प्रत्यंगों को प्रत्यक्ष करना चाहिए, प्रत्यक्ष यानी देखना चाहिए। अब धीरे धीरे उस जो ब्रुश बनाई है अपन ने, उससे उस खाल को हटाते जाओ, धीरे धीरे आप देखते जाओ क्या क्या आता है, धीरे धीरे फिर अपने अंग प्रत्यंग मतलब अंदर के अंगों को देखते जाओ। आजकल तो क्या होता है, आ, अपनी जो स्कारबल होता है उससे कट लगाते हैं, ठीक है, कट लगा के उसकी जो स्किन को हटाते हैं, फिर कट लगाते हैं, फिर ऑर्गन को निकालते हैं, इस तरीके से स्टडी करते हैं। तो ये ना धीरे धीरे घर्षण कर, मतलब धीरे धीरे उस ब्रश को चलाते जाओ, एक एक लेयर हटती जाएगी। तो एक पूर्ण सिस्टमेटिक तरीके से और पूर्णतः अच्छा डिसेक्शन करने का तरीका था आचार्य सुश्रुत का। इस विधि से हम अकतर्णक शवच्छेदन मतलब ब्लंट डिस्कशन। अब ब्लंट डिस्कशन तो यह है, अपन स्कारबल का यूज करते तो वो तो है एकदम शार्प, एक पेना वो काट देता था, किसी भी चीज़ को सामने आती तो उसको काट देता था। ये क्या है, ब्लंट। अब भोंटाई तो एक तरीके से आप उसको बस घर्षण कर रहे हो धीरे धीरे। तो इस विधि को हम अकतर्णक शवच्छेदन के नाम से जानते हैं। तो ब्लंट डिस्कशन इंग्लिश में अच्छा रहेगा कि ब्लंट डिस्कस डिसेक्शन, ठीक है, के नाम से जान सकते हैं, जो सूक्ष्म रचना को भी बिना क्षति के देखने या खोज लेने की सर्वोत्तम विधि है। क्योंकि आप मान लो कि स्कारबल का यूज करोगे आप तो कुछ ना कुछ काट देगा, अपन को पता ही नहीं चलेगा कि जैसे जरा सी गलती हुई, किसी की नर्व कट गई, ठीक है, नर्व मिस हो गई, नर्व उसके साथ चली गई, स्किन के साथ चली गई, पता ही नहीं चलेगा आपको। तो ये बोलता है कि ये सबसे बेस्ट है, कौन सी, ब्लंट डिस्कस, ये डिसेक्शन सबसे बेस्ट विधि है छोटी सी छोटी सी रचना को देखने का। तो ये हो गई आचार्य सुश्रुत के अनुसार। क्या थी, पहले पूर्वक्रम देखे अपन ने, फिर संरक्षण कैसे करना था, फिर डिसेक्शन कैसे करना है, ये सारी अपन ने सुश्रुत के अनुसार कर लिया। तो क्वेश्चन कैसे आएगा कि आयुर्वेद के अनुसार, नाम नहीं आएगा, आयुर्वेद के अनुसार शव संरक्षण की या मृत शरीर संशोधन को विस्तार से बताइए। क्वेश्चन अब ऐसे भी आ सकता है कि आधुनिक मत अनुसार शव संरक्षण में मृत शोषण पद्धति बताइए, अकॉर्डिंग टू मॉडर्न। तो मॉडर्न के अनुसार क्या है ये भी अपन देख लेते हैं। अकॉर्डिंग टू मॉडर्न, एक मिनट रुको ना, एक बार मैं क्लास को डिसमिस कर रहा हूँ, दी एंड कर रहा हूँ, आपको दोबारा ज्वाइन होना है, ठीक है। सबके तेरह स्टूडेंट हैं, मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि अपनी क्लास की लिमिट चालीस मिनट की होती है, फिर ये बीच में रह जाएगा ये पॉइंट, क्योंकि ये थोड़ा लेंदी है मॉडर्न वाला, तो मैं नहीं चाहता कि ये बीच में डिसमिस हो। तो आधुनिक मत अनुसार तो एक बार मैं डिसमिस कर रहा हूँ क्लास को, दोबारा सारे सारे ज्वाइन हो जाना तुरंत, है ना।